अस्सलाम वालेकुम, my name is Faisalchaudhary, आप देख रहे हैं Mechanic Vlogs। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एसी के रिलेटेड। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो जैसे बताया था जिसमें हमने बात की थी कि अगर कोई बंदा मैकेनिक हो या ऑटो इलेक्ट्रीशियन हो, वो Saudiarabia में अपना करियर कैसे बिल्डअप कर सकता है। ऑटो इलेक्ट्रीशियन में पाँच फी, पाँच फील्ड आती हैं, तो आज हम एक फील्ड की बात करेंगे एसी एसी के बारे में, गाड़ी के एसी के बारे में, उसमें कितना पैसा है, कैसा काम है, अगर आपको काम सीखना है तो आप कैसे सीख सकते हैं और किन लोगों के लिए ये एसी का काम बेस्ट है। सबसे पहले जो दोस्त आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्लीज़ प्रेस कर लीजिएगा ताकि नई नई नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। सबसे पहले ये तीन चीज़ें इस टॉपिक में हम कवर करेंगे। सबसे पहले कि एसी का काम Saudiarabia में या अरब कंट्री में किस हिसाब से होता है, आपको कितना मुश्किल होता है, कितना ईजी होता है, आप कितने तरीके से इसको बिल्डअप कर सकते हैं। और उसके बाद दूसरी चीज़ ये है कि आप कौन से बंदों को ये काम सीखना चाहिए। उसके बाद हम बात करेंगे नए फ्रेशर को एसी के काम करने के लिए इस हवाले से क्या-क्या करना चाहिए। तीसरे नंबर पे वो लोग हैं जो ऑलरेडी एक दो साल से एसी का काम पाकिस्तान या इंडिया में या बांग्लादेश में काम कर रहे हैं। ये तीन टॉपिक कवर करूँगा। सबसे पहले इंट्रो देता हूँ कि गाड़ी के एसी का काम Saudiarabia में होता गया। Saudiarabia में दो तीन किस्म का काम होता है एसी के रिलेटेड। सबसे पहला जो काम है जो ज़्यादातर अमूमन लोग करते हैं, क्योंकि उधर हुंडई की या इस किस्म की छोटी गाड़ियाँ आजकल इंट्रोड्यूस हो चुकी हैं, जिसमें क्या होता है कि आप लोग उसमें क्या होता है कि कंप्रेसर ख़राब होता है तो हम लोग या कोई भी काम करने वाला उसमें क्या होता है कि कंप्रेसर चेंज कर देता है। बिल्कुल सिंपल सा काम है, उसमें इतना लंबा चौड़ा काम नहीं है। आपने क्या करना है, कंप्रेसर उठा के बाहर, कंडेंसर उठा के बाहर, उसके बाद बल्ब अगर ख़राब है तो चेंज कर दो, नहीं चेंज करना चेक करो, ख़राब अक्सर औक़ात कम ही होता है, बल्ब बहुत कम ख़राब होते हैं, यानी एक्सपेंसिव वाल वाल जिसको वाल बोला जाता है वो बहुत कम ख़राब होते हैं, लेकिन कंडेंसर और कंप्रेसर आराम से चेंज कर देते हैं हम लोग। तो उसमें क्या होता है कि सिर्फ हमें काम क्या करना होता है कि क्लीनिंग करनी होती है। आ, कुछ लोग गैस के ज़रिए करते हैं जो जल्दबाजी में काम करते हैं, यानी जिनको टाइम, जिन जिसके पास काफ़ी कस्टमर है, जिनका थोड़ा सा नाम है, जैसे कंपनीज काम करती हैं तो वो क्या करती हैं, सफाई वाली गैस इस्तेमाल करती हैं। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, पेट्रोल से या अलग अलग तरीके से उनकी टॉपिक बने होते हैं, वो सफाई करते हैं। सफाई करने का अलग अलग तरीका होता है, जिसने जिससे काम सीखा होता है उसको वही तरीका अच्छा लगता है। तरीके पे हम बात नहीं करेंगे, सब भी अच्छे होते हैं, तो उसमें ये बहुत ईजी काम होता है। दूसरा आता है आल्ट्रेशन का काम। दूसरा आता है आल्ट्रेशन का काम। आल्ट्रेशन का काम, आल्ट्रेशन का काम कदरे थोड़ा सा मुश्किल होता है और थोड़े से पैसे भी इसमें ज़्यादा मिलते हैं, ठीक है। लेकिन ये थोड़ा सा टेंशन होता है। जैसे कि आप अगर नॉर्मल फिटिंग की गाड़ी जिसमें सब कुछ बना होता है, सिर्फ आपने कंप्रेसर खोलना लगाना आ, और बाकी चीज़ें करना, तो उसमें कदरे मजदूरी मिसाल के तौर पे फॉर एग्जांपल हम 300 नॉर्मल 300 रियाल लिया जाता है, जिसमें गैस फिल की जाती है, उसमें सफाई की जाती है और गाड़ी में फिटिंग करती है। 300 से 400 लोग लेते हैं, लेकिन 300 ज़्यादा मार्केट में चलता है, जहाँ बड़ी मार्केट है तो 300 ही चलता है। लेकिन अगर आर्टिशन आप करते हैं, आर्टिशन करते हैं तो उसमें क्या होता है, डिफरेंस क्या होता है कि सिर्फ 100 रियाल का फ़र्क पड़ता है, जिसमें आपको थोड़ी सी टेंशन भी लगती है, आपको उसकी फाउंडेशन बनाने पड़ते हैं, वेल्डिंग कराने पड़ते हैं, थोड़ा सौ डेढ़ सौ ज़्यादा बच जाता है, लेकिन थोड़ी सी टेंशन, जिसमें आप दो, दो गाड़ियों का काम कर लेते हैं अगर आराम से फिटिंग करेंगे, दो दो गाड़ियों का भी आप आराम से काम कर सकते हैं, लेकिन उसकी निस्बत आपको एक गाड़ी का काम करना पड़ेगा। आल्टेशन में क्या होता है कि आपको एक महीने की गारंटी भी देना पड़ती है, क्योंकि आपने खुद सब कुछ फिटिंग किया होता है। लेकिन अगर आप सब कुछ नया सामान लाते हैं तो जिस कंपनी से वो लाता है या तो उसकी गारंटी मिलती है या नहीं मिलती। अगर मिलती नहीं भी है, कुछ हो जाता है, तो आप ये कहते हैं कि यार ये नया था, हमारी कोई इसमें टेंशन नहीं है। तो आपको बता दिया कि दो तरह के काम होते हैं, एक टेंशन वाला, टेंशन में थोड़े से पैसे ज़्यादा हैं, विदाउट टेंशन थोड़े से कम पैसे। हम लोग प्रेफर करते हैं कि बिना टेंशन में उतने पैसे हम डबल कमा लेते हैं, ठीक है। जिसके पास लेबर ज़्यादा होती है, जिसके पास ज़्यादा होता है, जिसके पास पार्ट्स पड़ा होता है, जिसके पास अपना सामान होता है जो दुबई वगैरह से या आगे पीछे से सेकंड हैंड लाता है, तो उसको थोड़ा सा फ़ायदेमंद होता है। ये हो गया इसी का काम। उसके बाद आपको बता दें इसमें काफ़ी अच्छे पैसे हैं कि अगर आप हम थोड़ी सी इसके पैसों के बारे में बात कर लेते हैं। कोई बंदा एसी का काम करता है, उसको चार से पाँच साल एक्सपीरियंस हो चुका है एसी का काम, चाहे वो किसी कंट्री में, मैं सऊदीया की बात कर रहा हूँ, लेकिन दुबई, कतर वगैरह सब जगह पे वही हिसाब चलता है। तो चाहे आप रियाद में काम करते हैं, जैसे Saudiarabia, रियाद, जद्दा, दुबई, जिसमें यानी बिग सिटी में आप काम करते हैं, तो आप डेली का मतलब नॉर्मल भी पकड़ के चलेंगे तो 500 आप डेली बेस पे बचत निकाल लेते हैं आठ महीने। बाकी महीने आपको बता दिया था कि इसका नेगेटिव पॉइंट भी होता है, वो आगे चल के हम बताते हैं। 500 रियाल आप आराम से बचत निकाल लेते हैं डेली बेस पे। फ्राइडे की फ्राइडे की छुट्टी होती है, लेकिन डेली बेस पे आप 500 रियाल नॉर्मल सा कमा लेते हैं। उसके बाद इसके जब प्लस पॉइंट है, नेगेटिव पॉइंट भी ज़रूर होंगे। नेगेटिव पॉइंट क्या है कि अगर आपको आठ महीने काम करता है, चार महीने काम ज़रूर चलता है। इसमें चार महीने का मतलब है दो महीने काम ज़रूर चलता है थोड़ा बहुत, लेकिन दो महीने बिल्कुल काम नहीं होता, जिसमें आपको लाइटें लगानी पड़ती हैं, इशारे, थोड़ा मोटा काम चलता रहता है। लेकिन बेसिकली तौर पे अगर बिल्कुल कोरा बंदा है, सिर्फ इसी का ही काम करता है, तो उसको workshop बंद करनी पड़ेगी या कुछ आ, कुछ ऐसी चीज़ करनी पड़ेगी, लेकिन उसको कोई नुकसान नहीं होता। या तो उसको workshop बंद करनी पड़ेगी या उसको पाकिस्तान या इंडिया अपने कंट्री में आना पड़ेगा, आ, लेकिन उससे उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि इसलिए फ़र्क नहीं पड़ रहा, उसने साल में ही इतने पैसे कमाए होते हैं कि उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा होता। ये अभी आपने आइडिया लगा लिया होगा, अब आपको आइडिया हो गया होगा कि अगर आप इसी का काम करना चाहते हैं, आप फ्रेशर हैं या आप काम कर चुके हैं। इसमें हम दो बात करेंगे, जो लोगों ने अभी आइडिया किया उस पर हम लास्ट में बात करेंगे, जो लोग काम ऑलरेडी कर रहे हैं उनको क्या करना चाहिए।
अगर कोई लोग ऑलरेडी काम कर रहे हैं एसी का, उनको एक साल दो साल हो चुके हैं ऑलरेडी इस फील्ड में काम करते हुए, तो उनको क्या करना चाहिए भाईजान, बड़ी लेटेस्ट गाड़ियों की यूट्यूब पे वीडियोस देखें, यूट्यूब पे वीडियो देखें, क्योंकि पाकिस्तान में या इंडिया में आल्टो है, मारुति है, करोला है, इस तरह किस्म की गाड़ियाँ हैं। लेकिन अगर किसी और वीडियो देखेंगे तो आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस हो जाएगा। उसके बाद एक चीज़ है, आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस को सेल्फ कॉन्फिडेंस आना चाहिए, क्योंकि कोई भी गाड़ी आती है तो आपको खोलना, फिटिंग करना, उसकी फिटिंग की थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, बाकी आपको काम आता है। तो आप आराम से, मैं ये कहता हूँ कि आप जब भी जाएँ इतना बड़ा हाथ ना मारें, क्योंकि आपको अरबी अरबी नहीं आती, उस कंट्री की ज़ुबान नहीं आती। आपको ज़ुबान सीखने के लिए एक एक साल कम से कम चाहिए। तो उसके लिए आपको एक तरीका कार बता देता हूँ अरबी सीखने के लिए। तो आप किसी अरबी यानी स्पीकर के पास चले जाइए, जैसे कि सूरी होते हैं, फ़लस्तीनी है, वो इंसान की कदर भी ज़्यादा करते हैं, सैलरी भी अच्छी देते हैं। पाकिस्तान के पास ना आ जाइए, पाकिस्तान इंडियन के पास ना जाइए, अरबी के पास जाइए। एक साल आप काम करेंगे, एक साल के बाद क्या होगा कि आपको इतनी अरबी आ जाएगी कि आप अपना काम रन कर पाएंगे। अरबी का मतलब ये नहीं होता कि आप आ, ऐसा अरबी का मतलब ये नहीं होता कि आप इस हिसाब से काम करेंगे कि आपको उस कंट्री की मुकम्मल अरबी आएगी, ऐसा नहीं, आपको काम के रिलेटेड अरबी आ जाएगी, ठीक है। ये हो गया एक काम। आप अरबी के पास काम करेंगे एक साल के एक साल उसमें अच्छी सैलरी भी ले सकते हैं, कम से कम उसमें सैलरी कितनी आती है, पंद्रह सौ से अट्ठारह सौ रियाल, पंद्रह सौ से अठारह सौ रियाल कम से कम आपको सैलरी बेसिक, क्योंकि आपको हर चीज़ आती है, ठीक है। पंद्रह से अठारह सौ, दो हज़ार भी हो सकती है, आप पे डिपेंड करता है आप कितने एक्सपीरियंस होते हैं, आपको कितना काम आता है, आप कितनी ए, मतलब ईमानदारी से काम करते हैं। ये हो गया। इसमें क्या होता है कि टाइम टेबल क्या होता है, सुबह आठ बजे से workshop स्टार्ट होती है और ईशा के टाइम, ईशा कितने बजे भी हो अजान, यानी ईशा का टाइम गर्मियों में नौ बजे ईशा होती है, सर्दियों में सात बजे होती है, उस हिसाब से टाइम कवर अप होता है, ठीक है। जिस हिसाब से अजानों का टाइम होता है उस हिसाब से ये काम चलता है। अगर आप नए हैं पंद्रह सौ से यानी आप काम कर चुके हैं, पंद्रह सौ से अठारह सौ रियाल आपको सैलरी आराम से मिल सकती है। उसके बाद आपका दूसरा दूसरा क्या होगा कि आप एक साल काम करने के बाद उसको छोड़ देंगे। आप क्या करेंगे, हाफ पे हाफ पे चले जाएंगे किसी workshop वाले के पास कि हाफ पे, जिसमें क्या होगा कि पार्ट्स के आप पैसे निकालेंगे, उसके बाद हाफ पे यानी आधी कीमत जो लेबर करेंगे उसकी आधी मालिक को दे देंगे, आधी आप ले लेंगे। आपको इतना एक्सपीरियंस नहीं होगा, उससे आपको फ़ायदा क्या होगा, आप किराए से बचेंगे, लॉस से बचेंगे। कई दफ़ा लॉस भी हो जाता है क्योंकि कुछ मसले मसाइल भी चल जाते हैं, क्योंकि किसी और कंट्री में काम कर रहे हैं, आपको कोई आइडिया नहीं होता, कुछ मसला हो जाता है, कोई नुकसान भी हो जाता है, जिससे क्या होगा आप लॉस से बच सकते हैं। आपको पेमेंट में हाफ करना है, आपको किराया बच जाता है। अगर आप टोटली एक सालाना हिसाब से बात करेंगे तो आपको क्या फ़ायदा होगा कि मिसाल के तौर पे अगर अप्रॉक्सीमेटली आप पचास हज़ार रियाल कमा रहे हैं तो हाफ पे आप कितने कमाएंगे, तीस, लेकिन आपको किराया नहीं देना पड़ेगा, यानी आपको दस हज़ार का ही नुकसान होगा, लॉस होगा। लेकिन मेरे हिसाब से प्रेफर यही है कि आप एक दो साल हाफ पे काम करें जिसमें आपको कोई टेंशन वाली बात नहीं होगी, ठीक है। आप काम किसी से पूछ भी सकते हैं, कोई लॉस भी हो गया तो आपका ऑनर आपके यानी लॉस भी आपके साथ होगा, फ़ायदे में भी आपके साथ होगा। ये हो गया।
अभी हम जो फ्रेशर लोग हैं जिन्होंने अभी ए, अभी ही सोचा है कि हम इलेक्ट्रीशियन का काम करेंगे, इसमें अच्छे पैसे आ रहे हैं, तो क्या करना है आपने, क्या करना है भाईजान, सीधे चले जाना है किसी भी इलेक्ट्रीशियन के पास, क्योंकि हर गली मोहल्ले में कोई ना कोई एसी का काम ज़रूर करता होगा। आपने उसके पास चले जाना है, आंखें बंद करनी है, काम करते रहना है। काम कैसे करना है कि आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि जो भी काम हो वो आप खुद हाथ से करें। आप खुद हाथ से करेंगे, एक छः महीने के अंदर अंदर आप आराम से कर पाएंगे। इसमें दो चीज़ें आपने ध्यान रखने वाली बात है। एक, आपको फिटिंग आनी चाहिए, फिटिंग आनी चाहिए, खोल बम्पर खोलना, आ, स्क्रू खोलना, चाबियों का पता होना चाहिए, ये चीज़ें। दूसरी चीज़, आपको गैस फिल करनी आनी चाहिए, सफाई करनी आनी चाहिए। बस इतना सा काम होगा तो आप भी पंद्रह से अठारह सौ रियाल के कारीगर हो सकते हैं। और बिल्कुल अगर कोई फ्रेशर है, बिल्कुल जो जिसने वीज़ा ले लिया है या आप Saudiarabia में बैठे हुए हैं, आप काम स्टार्ट करना चाहते हैं, आप किसी के पास चले जाएँ जो आपकी फील्ड में आपके करीबी पड़ता है, जिसके साथ अक्सर औक़ात किसी ना किसी के थोड़े बहुत तो तल्लुक होते हैं, जो वीडियोस देख रहे हैं उनके थोड़े बहुत तल्लुकात तो बन ही जाते हैं। तो आप किसी ऐसे बंदे के पास चले जाएं, आपको भी हज़ार से बारह सौ तेरह सौ फ्रेशर को भी सैलरी Saudiarabia मिल जाती है। Saudiarabia में एक जो अच्छी चीज़ है, या अरब कंट्री में एक अच्छी चीज़ है कि आपको काम सीखने के भी पैसे मिलते हैं। पाकिस्तान में आपको काम सीखने के पैसे देने हैं, लेकिन Saudiarabia में या अरब कंट्री में आपको काम सीखने के पैसे मिलते हैं, कम मिलते हैं लेकिन मिलते हैं, आपका जेब भर चल जाता है। अगर हज़ार रियाल भी मिलता है पाकिस्तान में चौंतालीस सौ रियाल बन जाता है आराम से, कोई इसमें मसला नहीं होता, ठीक है। तो उसके बाद पाकिस्तान में आप जो काम सीखना चाहते हैं उसने क्या करना है, पैसे नहीं देने, किसी ऐसी workshop में चले जाना है जहां से आप आराम से फिटिंग करेंगे। आपने ये नहीं बोलना मैंने काम से, मैंने सर जी उस्ताद जी आपका शागिर्द पढ़ना है, आपके पास काम करना है। वो जो काम करेगा आपके सामने काम करे, आपको आइडिया होता रहेगा। आपका काम है, वो एक उस्ताद है, मैं काम सिखा रहा हूँ फॉर एग्जांपल, आपका काम है कि इससे काम लेना। मतलब वो एक मिसाल थी कि खाना पड़े तो चांटा भी खाओ, तो अगर गधे को भी बाप बनाना पड़ता है आपको मजबूरी में हर काम, आपने ये समझना है कि मैं नौकर हूँ, वो मेरा मालिक है। अगर उस्ताद है फिर भी वो मालिक है, आप नौकर हैं। जब नौकर बनेंगे तब आप काम सीखेंगे। आप ये समझेंगे कि जो उस्ताद है मेरा बाप है, उसको मैंने किसी काम को हाथ नहीं लगाने देना। जब ये चीज़ आपके माइंड में आ जाएगी, आप उसको कोई काम नहीं करने देंगे, तो जब काम नहीं करने देंगे तो जो काम आप अपने हाथों से कर लेंगे तो कोई मसला नहीं। अगर दूसरी चीज़ें को बता दूँ, ये काम है हौसले का। कभी भी आप काम किसी के पास सीखने जाते हैं तो अगर वो काम नहीं बता रहा तो इसका मतलब ये नहीं कि दो दिन में पाँच दिन में लड़ के आ जाना। ये पाकिस्तान में सबसे बुरी बात मैंने लोगों की देखी है। नहीं सिखा रहा कोई बात नहीं, आप देख तो रहे हैं ना काम करने, देख तो रहे हैं, आपसे काम तो करवा रहा है, फ्री तो नहीं बिठा रहा ना, कुछ ना कुछ कर रहा है। आपके एक दिन में तो आपके मुंह में नहीं आ जाना ना सब कुछ। टाइम हौसला रखें। इंशाल्लाह मिलते हैं नई वीडियो के साथ, उसमें हम बात करेंगे अल्टरनेटर और सेल्फ के बारे में जो काम करना चाहते हैं उसके बारे में कितनी अर्निंग है, क्या है। फिर वीडियो सब के बाद जब हम पांच चीज़ों की बात कर लेंगे उसके बाद हम बात करेंगे कि वीज़ा कैसे और क्या करना है आपने। ए, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, अल्लाह हाफिज़।